तमाम दोस्तों को बताता चलूँ कि हमने इन तमाम वेबसाइट्स के ऊपर काम किया है और रेवेन्यू भी जनरेट किया है, रेवेन्यू के साथ एडसेंस भी डैशबोर्ड एक्टिव किया है। सबसे पहले नंबर पर हमारे पास यू डॉट फैन की वेबसाइट आती है, उसके बाद हमारे पास हे लिंक डॉट मी की वेबसाइट आती है, तीसरे नंबर पर एक्साइट ब्लॉग की, चौथे नंबर पर रिएक्ट की, रिएक्ट के साथ साथ नजूम मिस्र की। सबसे पहले हमारी वेबसाइट नजूम मिस्र की ही वैसे थी। अब तमाम दोस्तों को बताता चलूँ कि जो इनमें से सबसे बड़ी वेबसाइट है वो हे लिंक डॉट मी की है। इसकी अगर अपनी वेबसाइट की ट्रैफिक देखी जाए तो one point sixty one sixty three million plus का विजिटर है और मोस्ट ऑफ द यूज़र इसका Indonesia, Thailand, Turkey, USA, Russia से है। और मैं अगर कहूँ कि हमें इससे भी बड़ी एक वेबसाइट मिल गई है जिसकी मदद से हम अपने गूगल एडसेंस को भी अप्रूव करवा सकते हैं और साथ ही साथ हम इसके ऊपर ऑर्गेनिकली काम करके अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो वो कौन सी वेबसाइट है, तो आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि 174 मिलियन इसका विजिटर है। 174 मिलियन विजिटर होने के साथ साथ इसकी जो है इसकी ऑडियंस वो कोरिया से है, यूएसए से है, जापान से है, कनाडा से है, मतलब कि प्रीमियम कंट्री के इसके विजिटर हैं। आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि 8 जनवरी को मेरी एक वेबसाइट अप्रूव होती है जो कि आप तमाम दोस्त यहाँ पे भी देख सकते हैं। इसका रेवेन्यू मेरा एक ब्लॉग इंस्टेंटली रैंक्ड हो गया क्योंकि गूगल की एक पार्टनर वेबसाइट से मेरी ये वेबसाइट अप्रूव हुई थी। मैंने इसका गूगल एडसेंस का पहले तो अप्रूवल लिया, उसके बाद आर्टिकल लिखना शुरू किया। जैसे मैंने आर्टिकल लिखना शुरू किया तो एक आर्टिकल रैंक होने से आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं मेरे ये यूके का ब्लॉग है और वन फिफ्टी टू पाउंड आज के दिन बना है, यस्टरडे एट पाउंड बना है और आठ जनवरी की ये सिर्फ वेबसाइट है। आठ जनवरी से पहले की ये वेबसाइट अप्रूव भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने एक कीवर्ड को सर्च किया है। इस कीवर्ड के ऊपर किसी यूट्यूबर या किसी यूज़र ने वीडियो आज तक नहीं बनाई। मैं आप तमाम दोस्तों के सामने वो वाहिद यूज़र हूँ जो इस टॉपिक को डिस्कवर भी कर रहा हूँ और आप तमाम दोस्तों के सामने लेके भी आ रहा हूँ और आप तमाम दोस्तों को इस चीज़ से बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। और हम इस वेबसाइट के ऊपर ऑर्गेनिकली काम भी करेंगे और अगर किसी यूज़र ने इस चीज़ के ऊपर इस टॉपिक को कवर किया है तो वो कोरिया के यूज़र्स हैं और जापान के यूज़र्स हैं, और अगर हैं भी वो यूज़र और यूट्यूबर्स तो बहुत ही लिमिटेड तादाद में हैं और अव्वल तो वो यूट्यूब के ऊपर फाइंड करने से भी नहीं मिलते। बाकी आप तमाम दोस्त इस चीज़ को फाइंड करके देख भी सकते हैं और जैसे ही मेरी ये वीडियो अपलोड होगी आप तमाम दोस्तों को इस चीज़ का बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब Tistory है क्या? एक्चुअली Tistory एक साउथ कोरियन ब्लॉग पब्लिशिंग एक वेबसाइट है जो कि दूसरे यूज़र्स को, मल्टीपल यूज़र्स को अलाउ करती है कि आप हमारी वेबसाइट के ऊपर ही ब्लॉग को पोस्ट करें, मतलब कि ब्लॉग बनाएं और ब्लॉग को क्रिएट करने के बाद उसका रेवेन्यू शेयर हम आपको प्रोवाइड करेंगे। इनकी वेबसाइट जो है वो डिफरेंट कंपनीज़ के साथ लिंक्ड है, उसमें से एक कंपनी एडसेंस भी है जिसके ऊपर हमने काम करना है। हम बाकी कंपनीज़ का तो नहीं पता हमें, लेकिन हमने क्योंकि एडसेंस के ऊपर वर्क करना है तो हम सिर्फ एडसेंस की ही बात करेंगे। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि हमने इसका अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने से लेके अकाउंट को आ, किस तरह से उसके ऊपर रेवेन्यू जनरेट करना है वो भी ऑर्गेनिकली, तो वो तमाम चीज़ें आपको बताई जाएंगी। तो सबसे पहले चलते हैं, आपने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। जैसे ही आप इनकी वेबसाइट को ओपन करेंगे आपके सामने ये अकाउंट ओपन हो जाएगा।
और ये आप चाहे पाकिस्तान में बैठे हैं या चाहे आप इंडिया के अंदर बैठे हैं या बांग्लादेश के अंदर बैठे हैं, तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ईजी होगा कि आप आसानी से इसके ऊपर अकाउंट बना लें। तो आपने गेट स्टार्टेड के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है सिंपल से, और उसके बाद log in to Kakao account करना है। वैसे तो आप तमाम दोस्तों को कैकाओ अकाउंट का पता होगा। कैकाओ अकाउंट आप ये कह सकते हैं कि एक ऐसा अकाउंट है जो कि मैसेजिंग ऐप है, ठीक है। आप रिसर्च करके देख भी सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, साउथ कोरिया के अंदर ही एक मैसेजिंग ऐप है और उसके बाद इस, इसी के अकाउंट से Tistory का अकाउंट भी ऑपरेट होता है। अब आपने क्या काम करना है, log in to Kakao account के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे लॉगिन की बजाय आपने क्या काम करना है, साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपने क्या कर, करना है, I have an email account. उसके बाद इसकी कुछ रिक्वायरमेंट है, ये कहता है कि आप जो है वो चौदह साल से उम्र, आपकी उम्र जो है वो चौदह साल से अबव हो, तो आपने सिंपल से एग्री टू ऑल कर देना है। आपने जैसे ही एग्री टू ऑल करेंगे तो उसके बाद आपने एग्री के बटन पे क्लिक करना है एंड जो आपकी ईमेल आईडी होगी वो आपने यहाँ पे ऐड कर देनी है। याद रहे ये ईमेल जो आप तमाम दोस्तों को मैं दिखा रहा हूँ ये डेमो पर्पज़ है, कोई यूज़र भी इसके ऊपर अगर मेल करेगा तो उसको कोई रिप्लाई नहीं आएगा। और उसके बाद आपने सिंपल से क्या काम करना है, पेस्ट करना है, जो आपकी अपनी ईमेल आईडी होगी वो आपने देनी है, ना कि ये ईमेल आईडी देनी है, क्योंकि ये एक जस्ट डेमो पर्पज़ और आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए यूज़ की जा रही है। तो आपने सिंपल से इसको वेरीफाई कर लेना है। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे तो आपने अपना जीमेल का अकाउंट ओपन कर लेना है। वैसे तो आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि मैंने रिसेंटली जो वीडियो अपलोड की थी इधर google adsense से भी वेबसाइट अप्रूव्ड हो गई है और उसके बाद अभी हम कैकाओ अकाउंट को वेरीफाई कर लेते हैं और Tistory की वेबसाइट को अप्रूव करवाएंगे। तो मैं इस कोड को वेरीफाई करता हूँ, कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे सिंपल से आपने पेस्ट कर देना है। अब जैसे ही आप पेस्ट करके नेक्स्ट करेंगे तो आपने अपना पासवर्ड चूज़ कर लेना है। सिंपल से कोई सा भी पासवर्ड आप चूज़ कर रहे हैं और नेक्स्ट पे करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने जो आपकी ईमेल आईडी होगी वो आपने यहाँ पे दे देनी है। लाइक मैं इसको एक दफ़ा नो thanks कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने सिंपल से क्या काम करना है, जो आपका निक नेम होगा, लाइक मैं ब्लॉगिंग फील्ड से रिलेटेड हूँ तो मैं बी एल जी ओ लिख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आप कोई भी रैंडम ऐसे डेट टाइप कर सकते हैं, तो मैं टू थाउजेंड कर दूँगा, यहाँ पे मेल कर देता हूँ, यहाँ पे एक और यहाँ पे भी एक कर देता हूँ। उसके बाद आपने लूनार पे क्लिक कर देना है, ठीक है, लूनार कैलेंडर के मुताबिक, और कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप तमाम दोस्त इस चीज़ को कंफर्म करेंगे तो यहाँ पे वो कहेगा गेट स्टार्टेड, आपका अकाउंट जो है वो ओवरऑल रेडी हो चुका है। तो आपने सिंपल से अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। अब आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है, लॉगिन का कोई ऑप्शन नहीं आया। इन केस अगर हम लॉग आउट करते हैं तो हम दोबारा से लॉगिन कर सकते हैं। ओके, अब हमने क्या काम करना है, इसको इंग्लिश में कर देना है और इनकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं, इनको एक्सेप्ट करना है। एग्री आल पे क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे कर देना है। उसके बाद आपने अपने ब्लॉग का नेम देना है, आप अपने ब्लॉग को किस तरह से डिस्क्राइब करना चाहते हैं, तो मैं ये दे देता हूँ नेम, ठीक है।
अब वो बताएगा ये अवेलेबल है, तो मैं ब्लॉग का एड्रेस अब देना है। अब यहाँ पे मैं ये एड्रेस प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसे मैं ये एड्रेस प्रोवाइड करता हूँ तो ये आपको कहता है कि ये जो है ऑलरेडी यूज़ में है, तो मैं एक आगे ये लिख देता हूँ, ठीक है। ओके, ब्लॉग ऑफ निक नेम मैं बी एल जी ओ दे देता हूँ, ठीक है, and I am not robot पे क्लिक कर देता हूँ। देन आपने क्या काम करना है, सिंपल नेक्स्ट के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ये कहेगा कि कोई सी स्किन चूज़ करो, मतलब कि थीम चूज़ करो, ठीक है। तो, तो आपने क्या काम करना है, सिंपल से इसको नेक्स्ट पे कर देना है, इसको भी नेक्स्ट पे, इसको भी नेक्स्ट पे, और यहाँ पे एक थीम है, आपने सिर्फ वो सिलेक्शन करनी है क्योंकि हमें फास्ट अप्रूवल मिलेगा। तो बुक क्लब के नाम से एक थीम है, आपने इसको यूज़ करना है। इसके ऊपर आपने टिक लगा देना है एंड अप्लाई स्किन के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप तमाम दोस्त इसको अप्लाई स्किन के बटन पर क्लिक कर देंगे तो कुछ आपके सामने इस तरह का आ जाएगा। अब ये मेरा एड्रेस बन गया, ये मेरी वेबसाइट बन गई और मेरी वेबसाइट के ऊपर जो है यहाँ पे देख सकते हैं आ, मेरी वेबसाइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पे एक डेमो आर्टिकल भी पब्लिक है। अब मैं इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके आप तमाम दोस्तों को दिखा देता हूँ। ये एक वेलकम आर्टिकल है जनवरी तेरह का। ओके, यहाँ पे मैं सिंपल क्या काम करता हूँ, एक्सप्लोर करता हूँ। तो मैं जैसे इसको एक्सप्लोर करूँगा तो आप तमाम दोस्तों के सामने ये मेरा आर्टिकल आ गया है। ओके, अब यहाँ पे मेरा अकाउंट भी आ रहा है। अब मैं इसको पहले तो ट्रांसलेट इंटू इंग्लिश करता हूँ, या यहीं से अगर मैं बैक आ जाता हूँ तो आप तमाम दोस्तों के सामने तो यहाँ पे वो क्या कह रहा है कि राइटिंग, और यहाँ पे हमारा अकाउंट दिखा रहा है और यहाँ पर राइटिंग दिखा रहा है। राइटिंग के ऊपर क्लिक करने से हम आर्टिकल लिखेंगे, बट हमने अभी आर्टिकल को नहीं लिखना, हमने अपने अकाउंट को एक्सप्लोर करना है। तो सबसे पहले ये बताता चलूँ कि अभी हमारा ओवरऑल अकाउंट क्रिएट हो चुका है, हमें किसी और चीज़ की वेरिफिकेशन की नीड नहीं है। ओके, नेक्स्ट चीज़ ये है कि मैं सिंपल से क्या काम करूँगा, इसके सेटिंग पे क्लिक कर दूँगा। ओके दोस्तों, हमने अकाउंट को क्रिएट कर लिया है, लेकिन अभी हमने गूगल एडसेंस से अप्रूव करना बाकी है। तो हम अभी अप्रूवल के प्रोसेस की तरफ तो चलेंगे, लेकिन आप तमाम दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आप तमाम दोस्त फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो लाजमी से चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपने क्या काम करना है, आल के बटन के ऊपर लाजमी से क्लिक करना है, क्योंकि अगर आल के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ऐसी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तमाम दोस्तों तक लाजमी पहुंचती रहेंगी और इस तरह की वीडियोज़ आपको पूरी यूट्यूब कम्युनिटी के ऊपर नहीं मिलेंगी। वजह यह कि ऐसा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं आप तमाम दोस्तों के लिए अपनी प्रॉपर रिसर्च करने के बा, के बाद लाता हूँ, जिससे आप तमाम दोस्तों को बेनिफिट होता है। और उसके साथ साथ मैंने इस यूट्यूब की वीडियो के अंदर अपना प्रॉपर प्रोसेस बताया है और ये रिसेंट ही दो दिन पहले मैंने आप तमाम दोस्तों के सामने रखी है, जिसके अंदर मैंने बताया है कि आप किस तरह से अपनी वेबसाइट को एक्सब्लॉग डॉट जे पी से अप्रूव करवा सकते हो और अर्निंग कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें कोई पैसा नहीं है। और आप तमाम दोस्त इस वीडियो को लाजमी से जाके देख सकते हैं, आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अब आपने क्या काम करना है, आपने सिंपल से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है एंड स्क्रॉल डाउन करने के बाद रेवेन्यू का एक ऑप्शन आ रहा है। जस्ट आप तमाम दोस्तों ने इस रेवेन्यू के बटन पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जिन कंपनीज़ के बारे में आप तमाम दोस्तों को मैंने बताया था, ठीक है, और उसके बाद google adsense भी इसके अंदर मौजूद है। बाकी कंपनीज़ के ऊपर हम बाद में बात करेंगे, बट हमारा क्योंकि टॉपिक AdSense है तो हम AdSense को ही डिस्कस करते हैं। यहाँ पे क्या काम है कि ये ऑटोमेटिकली कोड भी पिक कर लेगा, सब चीज़ें पिक कर लेगा, तो हमने इसको लिंकिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। AdSense लिंकिंग हो जाएगा, हमारा AdSense लॉगिन हो जाएगा। तो सिंपल से हमने क्या काम करना है, यहाँ पे अपने AdSense अकाउंट को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं सिंपल से यहाँ पे अपने AdSense को ओपन करता हूँ, इसको भी एग्जिट कर देता हूँ, बल्कि ये पीछे ओपन ही है हमारा। तो मैं सिंपल से साइट्स के सेक्शन में आ जाता हूँ एंड न्यू साइट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मैंने क्या काम करना है, सिंपल से मैं Tistory की वेबसाइट अपनी जो मेरी साइट क्रिएट मैंने की थी इस पर आ जाता हूँ, इसका यूआरएल कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये अभी जो वेबसाइट क्रिएट की थी, अब आपने सिंपल से यही यूआरएल आपने यहाँ पे उठा कर डाल देना है एंड सेव कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे वो आपको कहेगा कि वेरीफाई ओनरशिप। तो मैं इसको इस तरह से करता हूँ कि इसको एक दफ़ा यहीं पर रोक देता हूँ और मैं सिंपल से क्या काम करूँगा, आ, मैं यहाँ पे आ जाऊँगा और यहाँ पे इसे इंटीग्रेट कर दूँगा। ओके दोस्तों, अभी मैं कोड आ चुका है हमारे मोबाइल नंबर पर, तो मैं जो है वो कोड टाइप करता हूँ। ओके, तो आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं। और अच्छा, ये मैंने अपनी दूसरी आईडी ओपन किया, उसकी रीज़न ये कि प्रीवियस आईडी पे मेरा ना कोड नहीं आ रहा था, तो इस वजह से। अब यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं जो अकाउंट हमने रिसेंटली अप्रूव करवाया था xblog.jp पे, हमने उसी के साथ ही कनेक्ट कर दिया इस AdSense को। अब आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा अकाउंट है वो कनेक्टेड हो गया है किसके साथ, एक्स ये Tistory के अकाउंट के साथ। मैं AdSense को ओपन करके तो देख लेता हूँ एंड जैसे ही मैं आप तमाम दोस्तों को यहाँ पे साइट्स दिखाता हूँ तो साइट्स के सेक्शन में भी आप लोगों को एक चीज़ नज़र आ रही होगी, यहाँ पे xblog.jp, rack.com और अब्दुल राफ़े ये तमाम नज़र आ रही हैं, बट जो हमारी मेन साइट है वो यहाँ पे एडेड ही नहीं है। तो उसको साइट को ऐड करने का क्या तरीक़ाकार है, तो आपने सिंपल से ट्रांसलेट इंटू इंग्लिश कर लेना है, बट आपका google adsense का अकाउंट ऐसे ही कनेक्ट होगा। तो आपने सिंपल से ये काम करना है। मैं एक तरह से इंग्लिश में कन्वर्ट करता हूँ, रिफ़्रेश कर लेता हूँ पेज को, और मैंने अपना जो ब्लॉग क्रिएट किया है इसको मैं एक ओपन भी कर लेता हूँ। ये हमारे ब्लॉग का लिंक है, ये आप तमाम दोस्त देख सकते हैं। अभी रिसेंटली ही क्रिएट किया है। तो मैं क्या काम करता हूँ, इसके यूआरएल को कॉपी करता हूँ। मेरा AdSense ये इसके साथ कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे मैं क्या काम करता हूँ, रेवेन्यू के ऑप्शन में आ जाता हूँ। ये रेवेन्यू का ऑप्शन है, मैं इसे एक दफ़ा अगर इंग्लिश में कनेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, सॉरी रेवेन्यू का ये ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा AdSense मैनेजमेंट का। अब AdSense का ये लिंक हो चुका है।
और जैसे मैं एडसेंस मैनेजमेंट पे आऊँगा, ये सारे के सारा यहाँ पे बता रहा है लास्ट थर्टी डेज़ का रेवेन्यू क्या बना है, कितना बना है, और यहीं से फिर हम एड्स की भी सेटिंग करेंगे। बट फिल वक्त के तौर पे हमने क्या काम करना है, क्योंकि गूगल एडसेंस को अप्रूव करवाना है तो हमारा अकाउंट इसके साथ लिंक्ड हो चुका है, ठीक है। जो हमारा एडसेंस का अकाउंट था, हम किस तरह से देख सकते हैं कि वही अकाउंट है। आपने सिंपल से आ जाना, यहाँ पे आ जाना, आपको पता चल जाएगा जो पहले तीन लफ्ज़ होंगे वो यहाँ पे लिखे होंगे। ओके, उसके बाद आपने सिंपल से क्या काम करना है, आपने वापस आ जाना है एडसेंस में ही, न्यू साइट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे साइट को पेस्ट कर देना है एंड सेव कर देना है। यहाँ से आपसे दो चीज़ें पूछेगा और यहाँ पे आपने ये टिक कर देना है और यहाँ पे ये भी चेक मार्क लगा देना है, उसे कहते हैं। उसके बाद आपने सिंपल से आ, ये इसके ऊपर रिक्वेस्ट रिव्यू कर देना है। और अभी ये क्या काम कर रही है, ज़ीरो परसेंट काट रही है, ठीक है। और आपने रिक्वेस्ट रिव्यू कर देना है। जो उनका रेवेन्यू शेयर है वो ज़ीरो परसेंट है, बाकी की निस्बत बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी वेबसाइट जो है Tistory से अप्रूवल के लिए चली गई है। ये आपकी एक घंटे में, दो घंटे में या आठ घंटे में या चौबीस से अड़तालीस घंटे भी ले सकती है वेबसाइट अप्रूव होने में। तो अब हम चलते हैं आर्टिकल को किस तरह से इसके ऊपर लिखना है और उसके बाद किस तरह से हमने आर्टिकल के ऊपर ट्रैफिक लेके आनी है और किस तरह से रैंक करवाना है उसकी तरफ आएंगे। ओके दोस्तों, आर्टिकल को लिखने के लिए आपने क्या काम करना है, सिंपल से इसी सेक्शन में अगर आप लोग नीचे देखेंगे, आप लोग यहाँ पे ऊपर देख भी सकते हैं। मैं वैसे तो अपने डैशबोर्ड के अंदर आ चुका हूँ। यहाँ पे आपने एक चीज़ देखना है, पोस्ट मैनेजमेंट। अब पोस्ट मैनेजमेंट के नीचे पेज मैनेजमेंट है, मतलब कि जिस तरह ब्लॉगर के अंदर हम पेजेस बनाते हैं इसी के अंदर भी सेम वही सिस्टम है, बट थोड़ा सा थीम का डिफरेंस है, लेकिन तमाम चीज़ें वैसी ही हैं। तो आपने सिंपल से पोस्ट मैनेजमेंट में आ जाना है एंड यहाँ पे आपने क्या काम करना है कि इसको डिलीट कर देना है। सबसे पहले जो पोस्ट है उसको आपने डिलीट कर देना है। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये एक लोकल पोस्ट थी तो हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपने राइटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप तमाम दोस्त राइटिंग पे क्लिक करेंगे, मैं एक तो इंग्लिश में ट्रांसफॉर्म कर लेता हूँ इसको, और उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई कैटेगरी अभी नहीं बनी हुई हमारी, जिस वजह से हमें ये शो कर रहा है। उसके बाद आपने ऊपर टाइटल देना है और नीचे ये डिस्क्रिप्शन देनी है, और अगर उसके कीवर्ड्स जो होते हैं, मतलब कि जो टैग्स होते हैं, अगर वो आप लोग ऐड करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब आ जाती है बात कि हमने आर्टिकल लिखना सीख लिया, आर्टिकल हमने यहाँ से लिखना है, ठीक है, ये इसका एडिटर है। उसके बाद ये बेसिक मोड है और उसके बाद आप इसको एच टी एम एल मोड में लिख सकते हैं, मार्क डाउन मोड है। मार्क डाउन मोड किस तरह का दिखता है वो भी आप तमाम दोस्तों को दिखा देता हूँ, वो भी सिंपल सा यूँ ही दिखता है, ठीक है। उसके बाद आपने सिंपल क्या काम करना है, टाइटल, कैटेगरी और वो कुछ ये चीज़ें। उसके बाद जो इमेज है, यहाँ से आप इमेज की सिलेक्शन कर सकते हैं, ये प्लस का बटन बना हुआ है, यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। मैं ट्रांसलेट इंटू इंग्लिश कर लेता हूँ एक दफ़ा, यहाँ पे आप तमाम दोस्तों को अभी नज़र आ जाएगा, ठीक है। ये फाइल है, ये पिक्चर है, तो जैसे ही मैं यहाँ से अपलोड करने की कोशिश करूँगा तो पिक्चर अपलोड हो जाएगी। और अब आर्टिकल लिखने का तरीक़ाकार पता चल गया, लेकिन अब हमने आर्टिकल को लिखना कैसे है और कहाँ से हमने उठा के आर्टिकल को डालना है, और उसके बाद हमने किस तरह से रैंक करवाना है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि हमने आर्टिकल को लिखना किस तरह से है। तो सबसे पहले हमारे पास दो वेबसाइट्स हैं, एक बीबीसी की है और दूसरी सीएनएन की। टोटल कॉपी पेस्ट वर्क है, कोई आपका मतलब कि ज़रा भी टाइम का ज़ाया नहीं होगा। उसके बाद आपने सीएनएन को ओपन कर लेना है और उसके बाद आपने क्या काम करना है, गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेना है। ओवरऑल क्योंकि ये कोरियन पे है ना, कोरियन कंटेंट को जो भी हम अपलोड करते हैं उसको हमने ट्रांसलेट करना है कोरियन लैंग्वेज में, जो हम बीबीसी या सीएनएन से उठाएंगे इंग्लिश लैंग्वेज का, ठीक है। तो आपने गूगल ट्रांसलेट को ओपन करना है। जैसे ही आप गूगल ट्रांसलेट को ओपन करोगे इसकी मेन ऑफिशियल वेबसाइट को, तो यहाँ पे सिंपल से आपने ये काम कर लेना है कि आपने अपने सारे के सारे आर्टिकल्स को जो जो आप उठाते जाएंगे वो इंडेक्स करवाने हैं, क्योंकि न्यूज़ की एक ऐसी कैटेगरी है। वैसे तो एक और चीज़ है कि आप अपनी मर्ज़ी से जो भी आपकी देखना कोई भी कैटेगरी की सिलेक्शन करना चाहते हो तो वो किस तरह से पॉसिबल है और आपको कैसे पता चलेगा कि मैं उसकी सिलेक्शन कर सकता हूँ। तो आपने Tistory पे क्लिक कर देना है सिंपल से, और उसके बाद आपने क्या काम करना है, यहाँ पे सिंपल से एम स्लैश डाल के एम डालेंगे तो आपके पास जितने भी इसके आर्टिकल्स होंगे वो सारी की सारी कैटेगरीज यहाँ पे आप तमाम दोस्तों के पास आ जाएंगी। तो फिर आप अपनी मर्ज़ी से आर्टिकल्स को देख देख सकते हैं कि कौन से आर्टिकल्स मेरी वेबसाइट के लिए सूटेबल हैं, कौन सी आर्टिकल मेरी वेबसाइट के लिए सूटेबल नहीं है। तो वो तमाम दो वो जितने भी आर्टिकल्स हैं वो आप तमाम दोस्त यहाँ पर फिर देख पाएंगे। यहाँ पे मैं एक दफ़ा इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर लेता हूँ। देखें, आपने अपनी निच के रेलिवेंट कोई भी कैटेगरी को देख लेना है। अगर इकॉनमी की है, अगर लाइफ की है तो क्रिप्टो उठा लें, ठीक है। अगर क्रिप्टो में बनाना चाहते हैं तो मैं वैसे लोकली एक दफ़ा इकोनॉमी पे क्लिक करके ना क्रिप्टो को चूज़ कर लेता हूँ। हम क्रिप्टो के टॉपिक को अगर देखें तो मैं क्रिप्टो की कोई वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ, क्रिप्टो न्यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। सेम कॉपी पेस्ट वर्क है, लेकिन आपको बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट होगा और बहुत ही काम करने का बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। अब सिंपल से आ, मैं इधर आ जाता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसको मैं एक दफ़ा एग्जिट कर लेता हूँ, सॉरी क्रिप्टो न्यूज़ मैं इधर आ जाता हूँ। लेकिन हमने कोई क्रिप्टो का ब्लॉग उठाना है जहाँ से हम इजीली जस्ट आर्टिकल्स को कॉपी पेस्ट कर पाएँ। और यहाँ पे या ओवरऑल जो काम आप तो ओके, तो हम लोग क्या काम करते हैं कि क्रिप्टो के आर्टिकल्स को उठा लेते हैं। क्रिप्टो के आर्टिकल्स को उठाने के लिए सिंपल से मैंने अपने सर्च इंजन के अंदर सर्च किया है क्रिप्टो न्यूज़। तो आपने यहाँ पे एक चीज़ देख लेनी है, रिसेंटली क्या हुआ है कि हमारे पास न्यूज़ का सेक्शन है, गूगल न्यूज़ का सेक्शन एक बना हुआ है। अब हमने यहाँ से न्यूज़ को उठाना है, बहुत ही आसान काम है और इतना कोई झंझट वाला काम नहीं है। तो आपने सिंपल से मोर न्यूज़ के ऊपर अब क्लिक कर देना है। जो न्यूज़ हमारी इधर ट्रेंडिंग कर रही है हमने उन आर्टिकल्स को ओपन कर लेना है। मैं इस आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ। इस आर्टिकल को ओपन करने के बाद मैं सिंपल से इस आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद इसको ओपन कर लेता हूँ।
अब एक तो हमारे पास ट्रेंडिंग टॉपिक भी हमें मिल गया और दूसरा हमारा काम का काम भी हो गया। सिंपल से हमने इस टाइटल को ये हेडिंग को कॉपी कर लेना है, इधर गूगल ट्रांसलेट में आ जाना है, इसको इंग्लिश कर देना है, इधर पेस्ट कर देना है एंड पेस्ट करने के बाद आपने सिंपल यहाँ पे कोरियन कर देना है, ठीक है। और जैसे ही आप कोरियन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे तो आपने इस टेक्स्ट को कॉपी करना है जो कि आपकी हेडिंग है। हेडिंग के बाद आपने सिंपल से मैं एक मार्क डाउन की बजाय दूसरा कर देता हूँ बेसिक वाला, ताकि हम लोगों को इजी से समझ आ सके। तो मैं सिंपल से जो टाइटल है वो हमारा ये टाइटल दे देता हूँ। टाइटल ये देने के बाद मैंने क्या काम करना है, सिंपल से यहाँ पे आप तमाम दोस्तों को एक और चीज़ दिखाता चलूँ तो जो हमारी न्यूज़ थी, ये हमारे बुलेट्स पॉइंट हैं, समरीज़ हैं, ये कंपनीज़ हैं, ठीक है। मैं इसके बुलेट्स पॉइंट्स को कॉपी कर लेता हूँ एक दफ़ा, ठीक है, और यहाँ पे वापस आ जाता हूँ एंड इसको भी ट्रांसलेट कर लूँगा, कंट्रोल जेड कर देता हूँ। I think उसने साथ यू आर एल को भी कॉपी कर लिया था, तो मैं एक तो वापस फिर से आ जाता हूँ इस पर और यहाँ पे एक दफ़ा देख लेते हैं। ये ओवरऑल हमारा ये आर्टिकल है I think, ठीक है। मैं इसे कॉपी करता हूँ और अब हमने कंट्रोल शिफ्ट वी प्रेस करना है। कंट्रोल शिफ्ट वी, अगर कंट्रोल शिफ्ट वी प्रेस करेंगे तो आप तमाम दोस्तों के पास क्या होगा, जो जितने भी आपके आर्टिकल्स हैं वो पेस्ट हो जाएंगे, आपके टेक्स्ट में से जो है वो कर्व रिमूव हो जाएगा, ठीक है, ताकि आप इजीली जो है जो जितने भी बीच में यू आर एल होंगे वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगे। अब आ जाती है बात, हम मैं दोबारा से इधर आ जाता हूँ, ये नीचे जितना भी आर्टिकल है इसको भी कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद थोड़ा सा और नीचे आ जाऊँगा और मैं सबसे पहले तो इसे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ ताकि एक प्रॉपर आर्टिकल बन जाए। उसके बाद मैंने क्या काम करना है, वापस यहीं पे आ जाता हूँ। आप वैसे तो कोई भी आर्टिकल उठा सकते हैं एंड उसके बाद इधर से कॉपी करना है and control shift V press कर देना है, कंट्रोल शिफ्ट वी। अब ये हमारे पास प्रॉपर एक आर्टिकल बन गया। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये हमारी हेडिंग है, हेडिंग के बाद ये हमारा प्रॉपर आर्टिकल है। ओके, अब मैं क्या काम करता हूँ, सिंपल से ये ऊपर वाली लाइन को एक दफ़ा ख़त्म कर देता हूँ क्योंकि ये हमने लिख ली थी। और अब ये हमारे आर्टिकल जो है हमारे पास, हम इसको कॉपी कर लेते हैं। और जैसे ही हम तमाम दोस्तों ने इस आर्टिकल को कॉपी कर लिया है तो हम क्या काम करते हैं, वापस आ जाते हैं अपने tistory की वेबसाइट में जहाँ पर हम लिख रहे थे आर्टिकल को। तो हमने सिंपल से यहाँ पे इसको पेश कर देना है। ये आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा आर्टिकल लिखा गया है। अब इसके अंदर अगर हम लोगों ने इमेज ऐड करनी है तो इमेज ऐड करने का तरीक़ाकार ये है कि आपने सिंपल से यहाँ से इमेज ऐड कर देनी है, ठीक है। और यहाँ से आप फाइल पे चूज़ कर सकते हैं, नहीं तो मैं वैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। ओके दोस्तों, पिक्चर्स लेने के लिए हम पिक्साबे की वेबसाइट को यूज़ करेंगे। अब पिक्साबे की वेबसाइट से कॉपीराइट फ्री इमेजेस उठाने के बाद हमने क्या काम करना है, अपने आर्टिकल के अंदर अपलोड कर देना है। अब ओवरऑल जैसे कि मैंने बताया कि इसका टोटल प्रोसेस जो है वो ब्लॉगर की तरह है। तो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ, मैंने एक इमेज डाउनलोड की है, यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं आ, ये इमेज है, ठीक है। उसके बाद आपने सिंपल से क्या काम करना है, मैं नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पे कंप्लीट कर देता हूँ। अगर आप टेम्परेरी, ये इसका मतलब ड्राफ्ट है और आपने इसको कंप्लीट कर देना है। जैसे ही आप तमाम दोस्त कंप्लीट करेंगे, यहाँ पे वो आपको बताएगा कि इसको ओपन रखना चाहते हो और डिस्क्लोजर, प्रोटेक्शन या प्राइवेट, तो आपने सिंपल से इसको ओपन कर देना है। उसके बाद आपको कोई टॉपिक सिलेक्टेड नहीं है तो आप इसे मतलब कि इसके अंदर कुछ आ रहे हैं तो आपने उसमें से जो आपका टॉपिक है आप उसे आपने वो दे देना है। तो सबसे पहला टॉपिक तो ये है कि हमारा क्रिप्टो करेंसी के ऊपर है, तो हम एक दफ़ा यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। हमारा अगर टॉपिक यहाँ पे आ रहा हुआ तो हम दे देंगे। इकोनॉमी का टॉपिक आ रहा है, ठीक है। अब उसके बाद आपने सिंपल से क्या काम करना है, पब्लिक कर देना है, ठीक है, यानी इशू कर देना है इस आर्टिकल को। ये हमारा जो है वो थंबनेल भी आ रहा है, तो मैं इसे पब्लिक कर देता हूँ, इशू कर देता हूँ एंड सेविंग के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा और यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि हमारा जो आर्टिकल है वो पब्लिक हो चुका है। एंड इन केस मैं ट्रांसलेट इंटू इंग्लिश से कोरिया पे जाऊँगा और यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि मेरा आर्टिकल पब्लिक हो चुका है और उसके बाद ये इसकी कैटेगरी भी आ चुकी है, ठीक है। और मैं सिंपल से जिसको जिस तरह ही इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ जाएगा मेरा आर्टिकल। आर्टिकल पब्लिश हो चुका है और जो हमारा ऐड है वो कुछ इस टाइप का होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर अभी गूगल एडसेंस के एड्स को अनेबल करना है और आर्टिकल को अपलोड करने का तरीक़ाकार आप तमाम दोस्तों को आ गया है। ये एक रैंकिंग टॉपिक है, आप कोई भी क्रिप्टो की न्यूज़ डाल के इकोनॉमी के टॉपिक में डाल दीजिए और आपने बस डालने जाना है, ठीक है। आपको मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड डॉलर नहीं तो one twenty dollar easily generate हो जाएंगे। वो यूज़र जो कहते हैं कि हमें दस डॉलर भी हमारे नहीं बनते, तो भाई इजीली आप जनरेट कर सकते हो। जितना इस वेबसाइट का ट्रैफिक है, विजिटर है, तो वो आपके इस टॉपिक और कैटेगरी को देखेगा क्योंकि ये एक ट्रेंडिंग टॉपिक है और हम ट्रेंडिंग आर्टिकल्स को उठा के कोरियन लैंग्वेजेस के अंदर कन्वर्ट करके दे रहे हैं। और जो यूज़र इस टॉपिक पर काम करेगा उसको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा और मैं पूरे यकीन के साथ इस चीज़ को कह सकता हूँ। अब आते हैं कि हमने एड्स को किस तरह से अनेबल करना है। एडसेंस को ओपन करने के बाद मैं साइन इन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं साइन इन करूँगा यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि मेरी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे अभी गेटिंग रेडी है। बट हमने एड्स को किस तरह से अनेबल करना है, हम टेस्ट फेजेस पे एड्स को अपने अनेबल कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि आप इधर से भी अनेबल कर सकते हैं। तो मैं सिंपल से यहाँ पे आ जाऊँगा, सेम एज it is जिस तरह हमने वहाँ पे एड्स को अनेबल किया था हम यहाँ पे भी एड्स को अनेबल कर सकते हैं। कर लेना कि हमारी वेबसाइट पे ये ऐड दिखाएगा कैसे, तो आप देख सकते हैं कि ये इस तरह के ऐड दिखाएगा। तो मैं अप्लाई टू साइड कर दूंगा और अप्लाई नाउ कर दूंगा। यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि हमारी वेबसाइट के ऊपर ऐड जो है वो नज़र आ रहे हैं। ओके दोस्तों, अभी हम एडसेंस के डैशबोर्ड से हट के इसके मेन डैशबोर्ड के अंदर आ चुके हैं। तो आपने सिंपल से इसको इंग्लिश के अंदर कन्वर्ट कर लेना है। जैसे ही आप तमाम दोस्त इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करेंगे तो ये सेकंड ऑप्शन है, आप एड्स अनेबल यहाँ से भी कर सकते हैं। आपने सिंपल से एडसेंस मैनेजमेंट में आ जाना है।
जैसे कि आप दोस्त एडसेंस मैनेजमेंट में आएंगे तो यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं all automatically ads top of body, middle of text, bottom of body, मतलब कि यहाँ से भी कुछ इन्होंने सेटिंग दी हुई है तो आप लोग यहाँ से भी हैंडल कर सकते हैं। बट इस केस में आप लोगों का गूगल एडसेंस अप्रूव्ड होना चाहिए, देन ही आप इस चीज़ को अनेबल कर सकते हो। जैसे ही आपकी साइट अप्रूव्ड होती जाएगी ये ऑप्शन अनेबल हो जाएंगे और यहाँ से भी आप एक्यूरेट सेटिंग कर पाएंगे। बाकी आप मेन सेटिंग अपनी एडसेंस से कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब बात आती है कि इसको हमने ऑर्गेनिकली रैंक किस तरह से करना है। तो ऑर्गेनिकली रैंक करने के लिए आप तमाम दोस्तों को एक चीज़ का पता होना ज़रूरी है बहुत ज़्यादा कि हमने ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर काम करना है, क्योंकि ये वेबसाइट कोरियन ब्लॉग पोस्टिंग की वेबसाइट है। तो आप तमाम दोस्तों को पता होना चाहिए कि हमें कोई से ऐसे तीन टॉपिक फाइंड करने होंगे। वैसे तो मैंने फाइंड कर लिए हैं जो जिनके ऊपर आप काम कर सकते हैं, और उसके बाद आप देख सकते हैं एसईओ का भी है, हेल्थ का भी है। बट आप इन तीन टॉपिक को देखें, इन तीन टॉपिक के ऊपर चौबीस घंटे में कोई ना कोई न्यूज़ जो है वो रैंक कर रही होती है। इधर अगर मैं न्यूज़ पे भी करूँ तो न्यूज़ में तो आप कह लें कि चौबीस घंटे क्या सारी ज़िंदगी ही कोई ना कोई टॉपिक ट्रेंड कर ही रहा होता है। क्रिप्टो में भी इसी तरह कोई ना कोई कॉइन ट्रेंड कर रहा होता है, उसकी न्यूज़ ट्रेंड कर रही होती है। तो यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं एसईओ पे आपने काम नहीं करना और ना ही हेल्थ पे मैं मशवरा दूंगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखें ये कोई ट्रेंडिंग टॉपिक नहीं है। अगर मैं चाहता तो आप तमाम दोस्तों को ये भी बता सकता था कि आप लोग एसईओ पे काम करें या हेल्थ के टॉपिक पे काम करें या आईसीपीसी ये है, ये वो है, ये फलाना ये ढिमकाना, तो ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। आपने काम वो करना है जो कि ट्रेंडिंग टॉपिक हो। आपने सिंपल से गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेना है और उन आर्टिकल्स को ट्रांसलेट करने के बाद आपने अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश कर देना है, क्योंकि वो कोरियन ब्लॉग पोस्टिंग वेबसाइट है तो कोरिया के लोगों के लिए भी पढ़ने में आसानी हो। तो जिस चीज़ में उनका इंटरेस्ट हो उसके मुताबिक आप काम करें। इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट आप वेबसाइट्स को फाइंड कर सकते हैं। फाइंड करने के बाद आप लोग इजीली देख सकते हैं कि भाई आ, मैंने इस टॉपिक के ऊपर काम करना है जो मेरे लिए सूटेबल है, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान। और जो यूज़र ये कहता है कि ये काम भी थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल है, लेकिन ये काम मैं ये समझता हूँ कि ये सबसे ज़्यादा आसान काम है और ऑर्गेनिकली आप तमाम दोस्तों को पुश करेगा। ज़्यादा नहीं तो आप सौ डॉलर प्लस की अमाउंट हर मंथ ईजीली जनरेट कर पाएंगे। आप डेली बेसिस पर आर्टिकल लिख के सुकून से इतना पैसा कमा सकते हैं। और उसके बाद वो यूज़र जो कहता है कि मैं ये सब कुछ नहीं कर सकता, मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है, तो आप तमाम दोस्तों को बताता चलूँ कि यहाँ पे ऊपर आपको मेरी एक वीडियो नज़र आ रही है। इस वीडियो के अंदर मैंने अपने तमाम दोस्तों को बताया कि आप किस तरह से गूगल एडसेंस और एडीएक्स पे आर्बिट्राज का काम कर सकते हैं। मतलब कि हंड्रेड डॉलर लगा के रिटर्न में वन फिफ्टी डॉलर बन गया, टू हंड्रेड डॉलर बन गया, टू फिफ्टी डॉलर बन गया, तो इतनी रेवेन्यू हर मंथ बना सकते हैं, जो मतलब कि इतना लेंथी काम नहीं है। अगर आप ये समझते हैं कि मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है तो आप मेरे पेड कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और उसके बाद जो यूज़र ये कहते हैं कि भाई मेरे लिए ये सब कुछ भी पॉसिबल नहीं है, तो मेरे पास ना तो मेरा अकाउंट बन रहा है ना ही कुछ हो रहा है, तो उन तमाम दोस्तों को मैं अकाउंट भी फ्री में दूंगा, उनको जहाँ पे उन्होंने कंपेन लगानी है उधर पैसे भी डिपॉजिट करके दूंगा। जो यूज़र मेरी इस वीडियो को शेयर करेगा और मेरी वीडियो के नीचे पाँच सौ कमेंट्स होते ही मैं आप तमाम दोस्तों को अकाउंट्स देना शुरू कर दूंगा। अब रिसेंटली आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहा प्रूफ दोस्तों। रिसेंटली जो यूज़र मेरे वीडियो के नीचे कमेंट कर रहा था और मुझे कह रहा था कि मैंने ग्रुप्स के अंदर शेयरिंग की है, तो यहाँ पे आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि इस पर्सन ने मुझे प्रूफ वाकई भेजा, इसने बिल्कुल सही काम किया हुआ था। उसके बाद मैं थोड़ा सा नीचे आ जाता हूँ, इसके साथ डिस्कशन हो रही थी। उसके बाद इसको अकाउंट प्रोवाइड किया, उस अकाउंट के अंदर फिर ट्वेंटी डॉलर भी थे। आप तमाम दोस्त यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, इसने कहा बहुत शुक्रिया। फिर कहता है भाई मुझे दूसरा अकाउंट भी प्रोवाइड कर दें, तो फिर इसको दूसरा अकाउंट की भी लॉगिन क्रेडेंशियल भेजी, तो उसके बाद इसने शुक्रिया अदा किया। इसी तरह जो यूज़र मेरी इस वीडियो के नीचे कमेंट करेगा और कहेगा मुझे अकाउंट की नीड है, तो उसको अकाउंट भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और अकाउंट प्रोवाइड करने के साथ साथ आप तमाम दोस्तों को बताता चलूँ, जो यूज़र्स इसको बीस ग्रुपों के अंदर शेयर करेगा उसको आ, अगर उसको आर्बिट्राज के लिए अमाउंट भी चाहिए होगी तो वो भी मैं अपनी जेब से पे करूँगा और दूंगा। बट ज़्यादा नहीं, मैं दस डॉलर तक प्रोवाइड कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा की अमाउंट नहीं प्रोवाइड कर सकता, बट मैं इतनी दूंगा। बट एक कंडीशन ये है कि आप तमाम दोस्तों ने दिल से मेहनत करनी है देन और और आपने बीस ग्रुपों के अंदर मेरी इस पोस्ट को शेयर करना है। थैंक यू, और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।